नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam classes study में। साथियों, आज के इस वीडियो में UP police constable re exam में पूछे जाने वाले gk जीएस के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो साथियों, आज के इस प्रैक्टिस सेट को आप लोग पूरा कीजिएगा और प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको अपना स्कोर है ईमानदारी के साथ है कमेंट बॉक्स में शेयर करना और ये बताना कि आपने इस प्रैक्टिस सेट में से कितने प्रश्न सही किए और ये प्रैक्टिस सेट आपको कैसे लगा। प्रैक्टिस सेट पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो पहला प्रश्न है आपके सामने कि एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? तो बताओ कहाँ से मिलती है एस्पिरिन? तो ये मिलती है एक पेड़ से। एक का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या दो है आपके सामने कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। चलिएगा हम सूची एक का सूची दो से मिलान करते हैं। तो चलिए मिलाते, एक तरफ दिए गए हार्मोन्स, एक तरफ दिए गए स्रावित ग्रंथि। चलिएगा तो प्रोजेस्टेरोन ये कहाँ से निकलता है? तो ये महिला के गर्भाशय में, तो ए का मिलान हो जाएगा तीन के साथ। टेस्टोस्टेरोन तो ये पुरुष के अंडाशय में होता है, तो बी का मिलान हो जाएगा चार के साथ। थायरॉक्सिन तो ये थायराइड, इसका मिलान हो जाएगा ए के साथ। और इंसुलिन तो ये हो जाएगा अग्नाशय, तो इसका मिलान हो जाएगा दो के साथ। अब कौन से विकल्प में तीन चार एक दो, तीन चार एक दो देखते हैं, तो ये है ऑप्शन संख्या ए, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दो का। प्रश्न संख्या तीन है आपके सामने कि वह स्थान जहां प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चला है, तो कहाँ से पता चला हुआ है आपको ये बताना है। तो ये पता चला हुआ है मास्की से। तीन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है आपके सामने कि मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः थे, तो ये क्या थे? तो मध्यकालीन भारत में जो मुगल थे ये चगताई तुर्क थे। चार का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच है आपके सामने कि दिल्ली का वह सुल्तान जिसने अपने संस्मरण लिखे थे, तो कौन से सुल्तान ने लिखे थे? तो ये फिरोज तुगलक ने लिखे थे। पाँच का राइट आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या छः है आपके सामने कि अब्बाब क्या थे? तो बताओ अब्बाब क्या था, सॉरी तो अब्बाब विभिन्न प्रकार का कर जैसे गृह कर, सिंचाई कर, ये कर था। छः का आंसर ऑप्शन संख्या डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या सात है आपके सामने कि भूमि नापने के लिए दिल्ली सल्तनत काल में कौन सा मापक प्रयोग में लाया जाता था? तो कौन सा मापक लाया जाता था? तो इसमें लाया जाता था मसाहत। सात का राइट आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या आठ है आपके सामने कि महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो कौन से युद्ध में महाराणा सांगा ने हराया था? तो ये हराया था खतौली का युद्ध में। आठ का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या नौ है आपके सामने कि आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों ने लाल किला में चल रहे मुकदमे में उनके पक्ष में निम्नलिखित में से किसने वकालत की? तो किसने वकालत की थी? तो ये वकालत की थी सर टी बी सप्रू ने। नौ का राइट आंसर डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिएगा, प्रश्न संख्या आपके सामने है दस कि निम्नलिखित घटना को उनके सही कालानुक्रम अनुसार प्रस्तुत कीजिएगा। तो चलेगा, तो पहले हुआ था लखनऊ समझौता बिल्कुल, उसके बाद गांधी इरविन समझौता हुआ था, उसके बाद पूना समझौता हुआ था और लास्ट में हुआ था सबने आज्ञा आंदोलन की अंतिम रूप से वापसी यानी वापसी। ये चारों ये क्रम से हुए थे, ठीक है। तो एक दो तीन चार इसके राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन संख्या बी। प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके सामने कि वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? तो ये कहाँ पर हुआ था? तो वो जगह थी लखनऊ। ग्यारह का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या बारह है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन के विरोध में आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो बताओ किसने किया था? तो ये आंदोलन का नेतृत्व किया था सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। बारह का आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेरह है आपके सामने कि वह कौन था जिन्होंने अनुशीलन समिति की स्थापना की थी? तो किसने की थी? तो अनुशीलन समिति की जो स्थापना की थी वो की थी बारीन्द्र घोष ने। तेरह का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने प्रश्न संख्या है चौदह कि निम्नलिखित में से कौन से हिमालय के तरुण बलित पर्वत के साक्ष्य कहे जा सकते हैं? तो कौन कहे जा सकते हैं ये आपको बताना है। तो गहरे गहरे खड्डे, यू घुमा वाली नदी मार्ग, समांतर पर्वत श्रेणियां, भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल प्रवणता। तो ये चारों कहे जा सकते हैं, यानी ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह का ऑप्शन संख्या डी।
चलिए अगला प्रश्न आपके सामने प्रश्न संख्या है पंद्रह कि भारत की निम्नलिखित फसलों पर विचार कीजिए, लोबिया, मूंग, अरहर। उपयुक्त में से कौन से दलहन, चारा और हरी खाद के रूप में प्रयुक्त होता है? तो ये सभी होते हैं हरी खाद के रूप में प्रयुक्त है, ठीक है। तो ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह का ऑप्शन संख्या डी। सोलहवां प्रश्न है आपके सामने कि भारत के प्रथम तीन सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य हैं। तो कौन से वो राज्य हैं तीन जिसमें सबसे ज़्यादा गन्ना होता है? तो पहला होता है उत्तर प्रदेश में, दूसरा होता है महाराष्ट्र में, तीसरा होता है तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु वाला एक ही ऑप्शन है, सोलह का सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सत्रह है आपके सामने कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो कब हुआ था? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग इसका जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या अठारह है आपके सामने कि भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन करता है? तो बताओ कौन सा राज्य करता है? तो झारखंड राज्य सबसे ज़्यादा अभ्रक उत्पादन करता है। अठारह का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या उन्नीस है आपके सामने कि महाद्वीप अलग कैसे हुए? तो बताओ कैसे हुई? तो महाद्वीप ये विवर्तनिक क्रिया से अलग हुए हैं। उन्नीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा सौरमंडल का भाग नहीं है? तो बताओ इनमें से कौन नहीं है सौरमंडल का भाग? तो निहारिका ये सौरमंडल का भाग नहीं है, डी इसका राइट आंसर है हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न है आपके सामने कि किम्बरले प्रसिद्ध है, तो बताओ ये किम्बरले किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हीरा खनन के लिए प्रसिद्ध है। इक्कीस का जो आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या बाईस है आपके सामने कि भारत की संचित निधि से निधि निकालने के लिए निम्नलिखित में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? तो संचित निधि किसके अनुमोदन से निकल सकती है? तो ये भारत की संसद के अनुमोदन से निकल सकती है। बाईस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेईस है आपके सामने कि राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता है बगैर, तो ये किसके संस्तुति के बगैर है धन विधेयक पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता है? तो राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के बगैर। तेईस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने चौबीसवां है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो कब हुआ था? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था वो एक जुलाई 1955 में हुआ था। चौबीस का आंसर ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा।
प्रश्न संख्या पच्चीस है आपके सामने कि एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, तो किसे त्याग पत्र संबोधित करता है? एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश, तो ये संबोधित करता है राष्ट्रपति को। पच्चीस का आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या छब्बीस है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश को चार छोटे प्रदेशों में बांटने का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश विधानसभा में कब पारित हुआ? तो कब पारित हुआ था? उत्तर प्रदेश को हम चार छोटे प्रदेशों में बांटेंगे, तो छब्बीस का राइट आंसर था कि इक्कीस नवंबर दो हज़ार ग्यारह में। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सत्ताईस है आपके सामने कि ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है, तो ये कैसी है? ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति, तो ये एक है प्रशासनिक प्राधिकरण। सत्ताईस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या अट्ठाईस है कि डीआरडीओ द्वारा निर्मित भारत के पहले मानव रहित टैंक का क्या नाम है? तो क्या है? तो इस टैंक का नाम है मंत्रा। अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनतीस है आपके सामने कि राजीव आवास योजना का मुख्य उद्देश्य है, तो बताओ क्या इसका मुख्य उद्देश्य है और राजीव आवास योजना का? तो इसका मुख्य उद्देश्य है कि भारत को कच्ची बस्ती मुक्त करना, यानी डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीस है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है, तो कौन सा जनपद है उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र? तो वो जनपद है बरेली। ए ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। साथियों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्रश्न संख्या इकतीस है आपके सामने कि जिसके लिए चुनार प्रसिद्ध वह है, तो चुनार किसके लिए प्रसिद्ध है? तो चुनार प्रसिद्ध है सीमेंट उद्योग के लिए, यानी इकतीस का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बत्तीस है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्य उपज है, तो क्या है? तो इसकी जो वाणिज्य उपज है वो है गन्ना। बत्तीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर है हो जाएगा। प्रश्न संख्या तैंतीस है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को जिसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है वह है, तो किसके द्वारा? तो ये दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम के द्वारा। तैंतीस का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन संख्या सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या चौंतीस है आपके सामने कि निम्नलिखित जीव प्रकारों में से किसकी कुछ कुछ जातियों को जैव पीड़कनाशियों के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है जीवक सॉरी जीवाणु, कवक और पुष्पीय पादप, इन सभी के द्वारा। चौंतीस का आंसर डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पैंतीस है आपके सामने कि सामुदायिक पुलिस व्यवस्था का लक्ष्य है, तो क्या है? तो सामुदायिक पुलिस व्यवस्था का लक्ष्य है पुलिस नागरिक के बीच समन्वय। पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या छत्तीस है आपके सामने कि भारत में नक्सलवाद का प्रारंभ किस राज्य से हुआ था? तो कौन से राज्य से हुआ था? तो नक्सलवाद का प्रारंभ है वो पश्चिम बंगाल से हुआ था। छत्तीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या सैंतीस है कि जीएसटी बिल को पारित करने वाला सर्वप्रथम राज्य है, तो कौन से राज्य ने सबसे पहले जीएसटी को पारित किया था? वो राज्य असम। सैंतीस का आंसर ऑप्शन संख्या बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न आज के इस प्रैक्टिस सेट का कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस प्रति वर्ष सोलह सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन संख्या ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।